राधे राधे मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज मैं आपको अपनी वीडियो में सुनाने जा रही हूँ अनंत चतुर्दशी व्रत कथा और पूर्ण पूजा विधि। बंधुओं, अनंत चतुर्दशी जो कि भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को आती है, इस दिन भगवान अनंत का व्रत रखा जाता है। अनंत अर्थात जिसका कोई अंत ना हो। बंधुओं, जो कोई भी अनंत चतुर्दशी का व्रत करते हैं या फिर अनंत चतुर्दशी व्रत की कथा को सुनते हैं, उनके जीवन में खुशियों की सदा ही बहार रहती है। उनके घर में सदा ही रिद्धि सिद्धि का वास रहता है। उन्हें कभी भी धन की, इज्जत मान की कोई कमी नहीं रहती। जो अनंत चतुर्दशी का व्रत करते हैं या फिर अनंत चतुर्दशी व्रत की कथा को सुनते हैं, उन्हें अनंत सुखों की प्राप्ति होती है जो अनंत चतुर्दशी का व्रत करते हैं। बंधुओं, यदि आपने YouTube channel Sanskar Ki Baatein अब तक subscribe नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बंधुओं, अनंत चतुर्दशी की कथा सुनने के बाद आप कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखें, ताकि आपको कथा का पूर्ण फल प्राप्त हो सके। बंधुओं, इस व्रत के नाम से लक्षित होता है कि यह दिन उस अंत ना होने वाले सृष्टि के कर्ता विष्णु की भक्ति का दिन होता है। अनंत सर्व नागा नाम अधिपे सर्व कामदय सदा भूयात प्रसन्नो में यक्त नाम भयंकर। यह मंत्र पढ़ते हुए पूजा करनी चाहिए। यह विष्णु कृष्ण रूप हैं और शेषनाग काल रूप में विद्यमान हैं, अतः दोनों की सम्मिलित पूजा की जाती है। बंधुओं, पूजा विधि क्या है? स्नान करके कलश की स्थापना करें। कलश पर अष्टदल कमल के समान बने बर्तन में कुशा से निर्मित अनंत भगवान की स्थापना करें। उसके समीप चौदह गांठ लगाकर हल्दी से रंगे कच्चे डोरे को रखें और गंध, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप नैवेद्य से पूजन करें। उसके बाद अनंत भगवान का ध्यान कर शुद्ध अनंत को अपनी दाईं भुजा में बांधना चाहिए। यह धागा अनंत फल को देने वाला है। अनंत की चौदह गांठें चौदह लोकों की प्रतीक हैं। उनमें अनंत भगवान स्वयं विद्यमान हैं।
बंधुओं, अनंत चतुर्दशी के दिन नारायण कवच सुने, भगवान विष्णु के 108 नाम सुने। ऐसा करने से भगवान अनंत अर्थात विष्णु भगवान की आप पर विशेष कृपा तो होगी ही, आपकी सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी होंगी। बंधुओं, अब मैं आपको अनंत व्रत की कथा सुनाने जा रही हूँ। बोलो विष्णु भगवान की जय हो। प्राचीन काल में सुमंत नाम का एक नेक तपस्वी ब्राह्मण था। उसकी पत्नी का नाम दीक्षा था। उसकी एक परम सुंदरी धर्मपरायण तथा ज्योतिर्मयी कन्या थी जिसका नाम सुशीला था। सुशीला जब बड़ी हुई तो उसकी माता दीक्षा की मृत्यु हो गई। पत्नी के मरने के बाद सुमंत ने कर्कशा नाम की स्त्री से दूसरा विवाह कर लिया। सुशीला का विवाह ब्राह्मण सुमंत ने कौंडिन्य ऋषि के साथ कर दिया। विदाई में कुछ देने की बात पर कर्कशा ने दामाद को कुछ ईंटें और पत्थरों के टुकड़े बांध कर दे दिए। कौंडिन्य ऋषि दुखी हो अपनी पत्नी को लेकर अपने आश्रम की ओर चल दिए, परंतु रास्ते में ही रात हो गई। वे नदी पर संध्या करने लगे। सुशीला ने देखा वहां पर बहुत सी स्त्रियां सुंदर वस्त्र धारण कर किसी देवता की पूजा कर रही थी। सुशीला के पूछने पर उन्होंने विधि पूर्वक अनंत व्रत की महत्ता बताई। सुशीला ने वही उस व्रत का अनुष्ठान किया और चौदह गांठों वाला डोरा हाथों में बांधकर ऋषि कौंडिन्य के पास आ गई। कौंडिन्य ने सुशीला से डोरे के बारे में पूछा तो उसने सारी बात बता दी। उन्होंने डोरे को तोड़कर अग्नि में डाल दिया। इससे भगवान अनंत जी का अपमान हुआ। परिणामतः ऋषि कौंडिन्य दुखी रहने लगे। उनकी सारी संपत्ति नष्ट हो गई। इस दरिद्रता का उन्होंने अपनी पत्नी से कारण पूछा तो सुशीला ने अनंत भगवान का डोरा जलाने की बात कही। इसके बाद पश्चाताप करते हुए ऋषि कौंडिन्य अनंत डोरे की प्राप्ति के लिए वन में चले गए। वन में कई दिनों तक भटकते भटकते निराश होकर एक दिन भूमि पर गिर पड़े। तब अनंत भगवान प्रकट होकर बोले, हे कौंडिन्य, तुमने मेरा तिरस्कार किया था, उसी से तुम्हें इतना कष्ट भोगना पड़ा। तुम दुखी हुए, अब तुमने पश्चाताप किया है, मैं तुमसे प्रसन्न हूँ। अब तुम घर जाकर विधि पूर्वक अनंत व्रत करो। चौदह वर्ष पर्यंत व्रत करने से तुम्हारा दुख दूर हो जाएगा, तुम धन धान्य से संपन्न हो जाओगे। कौंडिन्य ने वैसा ही किया और उन्हें सारे क्लेशों से मुक्ति मिल गई। श्री कृष्ण की आज्ञा से युधिष्ठिर ने भी अनंत भगवान का व्रत किया, जिसके प्रभाव से पांडव महाभारत के युद्ध में विजयी हुए और चिरकाल तक राज्य करते रहे।
एक अन्य व्रत कथा। एक बार महाराज युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ किया। उस समय यज्ञ मंडप का निर्माण सुंदर तो था ही, अद्भुत भी था। वह यज्ञ मंडप इतना मनोरम था कि जल व थल की भिन्नता प्रतीत ही नहीं होती थी। जल में स्थल तथा स्थल में जल की भांति प्रतीत होती थी। बहुत सावधानी करने पर भी बहुत से व्यक्ति उस अद्भुत मंडप में धोखा खा चुके थे। एक बार कहीं से टहलते टहलते दुर्योधन भी उस यज्ञ मंडप में आ गया और एक तालाब को स्थल समझकर उसमें गिर गया। द्रौपदी ने यह देखकर अंधों की संतान अंधी कहकर उनका उपहास किया। इससे दुर्योधन चिढ़ गया। यह बात उसके हृदय में बाण के समान लगी। उसके मन में द्वेष उत्पन्न हो गया और उसने पांडवों से बदला लेने की ठान ली। उसके मस्तिष्क में उस अपमान का बदला लेने के लिए विचार उपजने लगे। उसने बदला लेने के लिए पांडवों को द्यूत क्रीड़ा में हराकर उस अपमान का बदला लेने की सोची। उसने पांडवों को जुए में पराजित कर दिया। पराजित होने पर प्रतिज्ञा अनुसार पांडवों को बारह वर्ष के लिए वनवास भोगना पड़ा। वन में रहते हुए पांडव अनेक कष्ट सहते रहे। एक दिन भगवान कृष्ण जब मिलने आए, तब युधिष्ठिर ने उनसे अपना दुख कहा और दुख दूर करने का उपाय पूछा। तब श्री कृष्ण ने कहा, हे युधिष्ठिर, तुम विधि पूर्वक अनंत भगवान का व्रत करो। इससे तुम्हारा सारा संकट दूर हो जाएगा और तुम्हारा खोया हुआ राज्य पुनः प्राप्त हो जाएगा। इसलिए बंधुओं, अनंत भगवान का व्रत करने से मनुष्य के सभी दुख दूर हो जाते हैं। अनंत भगवान की पूजा करें और अनंत सुख की प्राप्ति करें। बोलो अनंत भगवान की जय, विष्णु भगवान की जय। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर अवश्य करना। धन्यवाद।